हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि मैंने कमल को कैसे रिपोर्ट किया है और ये बहुत ही आसान तरीका है रिपोर्टिंग का और इसे आपको ज़रूर करना चाहिए क्योंकि हमारे पास छोटे टबों में लगे हुए रहते हैं तो इसमें अच्छे से ग्रो नहीं हो पाते हैं। तो आपको इसे बहुत ही आसान तरीके से रिपोर्ट करना बता रही हूँ मैं। तो ये देखिए, मैंने सारा पानी निकाल दिया है टब का और उसके बाद मैंने धीरे धीरे इसकी मिट्टी खाली कर ली है ताकि जो इसमें ट्यूबर्स बनते हैं वो डैमेज नहीं होंगे और फिर आपको ये सारे ट्यूबर्स निकालना है। और ये रिंग की तरह बन जाते हैं नीचे ही नीचे तो इसे आहिस्ता से हटाना ताकि इसमें जो लीव्स वगैरह नई नई फुटाव आता है वो आपका डैमेज नहीं हो। तो इस तरह से आपको सारा ये निकाल करके और मिट्टी को अच्छे से दो चार दिन धूप में ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद इसमें आपको खाद मिलानी है थोड़ी सी और कोई फंगिसाइड पाउडर डाल सकते हैं या फिर नीम खली मिला करके वापस इसी टब में आप इसी मिट्टी में लगा सकते हैं, चाहे तो आप दूसरी मिट्टी भी ले सकते हैं। तो इस तरह से आपको टब तैयार करना है वापस। ये देखिए इस तरह से मिट्टी हटानी है आपको क्योंकि ये चिकनी मिट्टी रहती है तो इसमें से आप आप आसानी से ट्यूबर्स निकाल नहीं सकते हैं, इसलिए आपको ये पूरी मिट्टी खाली करके और धीरे धीरे वो ट्यूबर्स निकालना है क्योंकि ये सब धीरे धीरे नीचे जमा हो जाते हैं ट्यूबर्स। तो इस तरह से निकालना ताकि ये इसको कोई नुकसान नहीं पहुँचे। और उसके बाद इसे अच्छे से तीन चार पानी से धो के और इसे दो तीन दिन आप ट्यूबर्स को फंगिसाइड पाउडर में डिप कर दें। ये देखिए मेरे कुछ रनर और ट्यूबर्स ख़राब हो चुके हैं। तो ये देखिए, और जो हेल्दी ट्यूबर्स है उसे आप इस तरह से कट करके और अलग पानी में डाल दें। ये देखिए, और इसी को आपको ग्रो करना है। जितने अच्छे से हेल्दी ट्यूबर्स ग्रो करोगे आप, उतने अच्छे से आपकी फ्लावरिंग होगी। तो ये सारे मैंने जो अच्छे ट्यूबर्स थे निकाल लिए हैं, उसके बाद इन्हीं को मैं वापस रिपोर्ट करूँगी। तो आप इस तरह से आपको केवल एक इंच इतना ही नीचे दबाना है इसको, और जहाँ से आपकी ये पत्तियों का फुटाव है उसे ऊपर साइड रखना है, बस इतना सा ध्यान रखना है। उसके बाद पानी भर दें। और ये देखिए एक महीने बाद का रिज़ल्ट है, इतने अच्छे से ग्रो हो गया है। इसके बाद आप कोई भी फर्टिलाइज़र ऐड कर दें। Thank you.